आज हमारी नेम रियक्षिन नमबर 23 है जिसमें आज हम इश्मिट अभी किरिया इश्मिट रियक्षिन को पढ़ेंगे तो आईए फिर शुरू करते हैं इस वीडियो को और इस वीडियो की PDF और इससे लास्ट वीडियो की भी PDF आपको हमारे टेलिगराम गूर्प में मिल जाए H2SO4 की उपस्तिती में कार्बॉ आउक्जिलिक अम्ल के साथ किरिया करके प्राथमिक आमीन देते हैं और इस अभी किरिया को इश्मिट अभी किरिया कहते हैं तो हमने क्या सीखा हमने ये सीखा के हमें हाइडराजोइक अम्ल लेना है और सांद्र सल्फिरिक अमल S2SO4 की उपस्तिती रखनी है और कार्बो अक्जिलिक अमल से किरिया कराएंगे जब हम कार्बो अक्जिलिक अमल से किरिया कराएंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा प्राथमिक एमीन प्राप्त हो जाएगा और हम इस अभी किरिया को क्या कहेंगे इश्मिट अभी किरिया कहेंगे तो ये था इश्मिट अभी किरिया के बारे में आईए अब हम इसे reaction से अच्छी तरह समझते हैं देखिए RCOOH ये कौन है? ये आपका कार्बॉक्जलिक एसिड है और मोनो कार्बॉक्जलिक एसिड है क्योंकि इसमें केवल एक COOH ग्रूप है किरिया और हाइडराजोईक का फॉर्मुलिक होता है? N3H N3H किसका फॉर्मुला है? हाइडराजोईक का और हम इसको हाइडरोजन एजाइड भी कह सकते हैं या हम इसको एजोइमाइड के नाम से भी जानते हैं और इस रियक्शन में जो आपको प्रिजन्स रखनी है वो किसकी है? कंसेंट्रेट H2SO4 की किसकी है? H2SO4 की इस रियक्शन में प्रिजन्स है देखो यह जो रियक्शन होगी उसमें कार्बो ओक्जिलिक एसिट का जो फंक्शनल गुरूप है COOH यह भाग लेगा मैंने क्या बताया? कि इस रियक्शन में कार्बो ओक्जिलिक एसिट का जो फंक्शनल गुरूप है COOH यह पाइटिसिपेट करेगा अब देखो आपको किस तरह से यह रियक्शन याद रखनी है? उसे समझेए यहाँ पर आपके पास कितने nitrogen है? 3 nitrogen है और 1 hydrogen तो यहाँ से आपना N2 के रूप में din nitrogen के रूप में निकाल दो दो nitrogen को निकाल दिया अब बताओ यहाँ पर क्या बचचा? यहाँ पर आपके पास बचचा है NH के लिए अब तुम देखो, यहाँ से, यहाँ से हम क्या करेंगे, COO है न, इसको निकाल देंगे, तो यह काय के रूप में निकलेगा, कारबन डायोकसाइट के, तो कुल मिलाकर बात यह समझ में आई, कि यहाँ से आप, याद लगखो इस तरह से, यहाँ से आप N2 निकाल दो, तो यह आपर कौन बच्चा, NH, अब इस H को इसके साथ अगर मैं मिला दूँ, तो बताओ क्या बन जाएगा, N, H2 बन जाएगा, और इस NH2 को इस R के साथ मैं मिला दूँ, तो बताओ क्या बन जाएगी, यही तो होगी आपकी प्राइमरी एमीन, लिए, इसे लिख दीजी है आपर R, N, H2 और यह बनी आपकी प्राइमरी एमीन, और इसी रियक्शन को हम कहते हैं, इश्मिट रियक्शन, बताओ यह समझ माई, चलिए इसे नोट करो, अब इसका हम एग्जामपल लेकर समझते हैं, अब दखो एग्जामपल आप कैसे याद करोगे, रध्यान से समझे उसे, हम जो है R के स्थान पर क्या ले लेते हैं, यहाँ पर ले लेते हैं, CH3, तो CH3, COOH, इसका जो कोमा नेम होगा, एसिटिक एसिड होगा, और आयूपेसी नेम होगा, इथे नोइक एसिड, सब काम आपको वही करने हैं, जैसे मैंने अभी समझाया, जहाँ पर R है, महाँ पर क आयूपेसी नेम होता है, मिथनेमीन, के लिए, तो बताएए, एसिटिक एसिड से, आपने क्या बनाया, मिथाईल एमीन को बनाया, अगर आपसे कनवर्जन में पूछ लेता है, एसिटिक एसिड से, आप मिथाईल एमीन को कैसे उप्टेंड करेंगे, तो आप इस रियक्श कार्बो उक्जिलिक ऐसी भी लोगे तो जब भी रियक्शन ऐसी होगी देखे आप क्या करो दोगो मैंने हैं पर CH3 लगाया था आप CH3 हटा दो आप और क्या लिखो C6H5 क्लियर अगर आप ऐसे लिखना चाहरा है ऐसे लिख लीजिए और नहीं तो आप रिंग के रूप में लिखना चाहरा है तो इस तरह से भी लिख सकते हैं तो आप रिंग बनाओ बैंजिंग रिंग क्लियर और यहाँ पर COOH लगा दो रियक्शन सेव हो नहीं है क्लियर जहाँ पर CH3 है वहाँ पर आप क्या लिख दोगे C6H5 लिख दोगे क्लियर बताईगी समझ मारी बार अगर रिंग के रूप में इसे भी लिखना चाहरा है तो लीजिए आप बैंजिंग रिंग बनाएगे और इस पर लगा दीए क्या NH2 गुरूफ तो यह उप्टेट हो गया अब इनका नाम जान लेते हैं पहले देखिए इसे हम कहते हैं बैंजोइक एसिड या हम इसे बैंजीन कार्बाउक्जिलिक एसिड भी कह सकते हैं या हम इसे कार्बाउक्सी बैंजीन भी कहते हैं अब एक नेम और याद रखनो तू देखो ये है फिनाईल ये फिनाईल है और ये क्या वाना मीथेनोइक एसिट तो हम इसे फिनाईल मीथेनोइक एसिट भी कह सकते है के लिए बेंजोइक एसिट भी कह सकते है बेंजीन कार्बाउक्सिलिक एसिट भी कह सकते है कारवाक्सी बेंजीन भी कह सकते है और फिनाईल मीथेनोई कैसिल भी कह सकते है अच्छा अब इससे क्या बना देखिए ये होती है आपकी एनिलीन क्या है ये एनिलीन और हम इसे बेंजिन एमीन भी कह सकते है हम इसको एमीनो बेंजीन भी कह सकते है क्लियर क्या कह सकते हैं हम इसको एमीनो बेंजीन भी कह सकते हैं और देखो ये कौन है फिनाइल और ये कौन एमीन तो हम इसे फिनाइल एमीन भी कह सकते हैं एनिलीन भी कह सकते हैं बेंजिन एमीन भी कह सकते हैं एमीनो बेंजीन भी कह सकते हैं और Phenyl Amine भी कह सकते हैं तो यह मैं नेम आपको Aster बताता हूँ यह भी आप note कर लीजिए आपके knowledge के लिए अच्छे रहेंगे तो यह थी आज हमारी Ishmit reaction इसमें हमने क्या सीखा इसमें हमने सीखा कि हम Carbocylic Acid से Primary Amine कैसे बनाते हैं और यहाँ पर इसमें दो एक्जामपल लिये एक Acetic Acid से लिया और Acetic Acid से हमने क्या बनाया Methyl Amine को बनाया और दूसरा Example हमने लिया Benzoic Acid का जिससे हमें क्या Optane हुई Aniline Optane हुई तो इस तरह से आपको Name reaction तयार हुई और आपको साथ में दो Conversion भी तयार हो गई अगर आपसे पूछता है कि भई आप जो है Acetic Acid से Methyl Amine को बनाये तो आप इस reaction की help ले सकते हैं या आपसे पूछता है कि Benzoic Acid से Benzoic Acid से Aniline को Optane करो Aniline को प्राब करो तो भी आप इस reaction की help ले सकते हैं तो I hope ये वीडियो आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी कैसी लगी हमें जरूर बताए और एक प्यारा सा सुन्दर सा अच्छा सा notes बनाते रहें और बहुत महनस से पढ़ाई करते रहें अपना अपने घरवालों का अपने समाज का अपने देश का नाम रोशन करते रहें हम मिलेंगे आपको इसकी next वीडियो में